नमस्कार, मैं हूं निवेदिता। अगर हम आपसे सवाल करें कि माचिस की तीली क्या सिर्फ जलाने के काम आती है, तो आपका जवाब हो सकता है हाँ हो। लेकिन आपको बता दें कि माचिस की तीली अपने हुनर को भी दर्शाने के लिए काम आ सकती है। किसी हुनरमंद हाथों में ये तीली पहुंच जाए तो इससे बहुत ही सुंदर दुनिया का अजूबा भी बनाया जा सकता है। जी हाँ, अजूबा इसलिए क्योंकि हुनरमंद हाथों ने इन तीलियों की ही मदद से एक ताजमहल बनाकर तैयार कर लिया है। ताजमहल की एक अद्भुत प्रतिकृति को बंगाल के एक डाककर्मी ने इतनी खूबसूरती से बनाया है कि अब इनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में दर्ज हो गया है। ये शख्स हैं उत्तर 24 परगना जिले के इच्छापुर इलाके के नवाबगंज के रहने वाले 25 साल के Akshay Kumar Ghosh और अपनी इस अद्भुत कला के प्रदर्शन के लिए उनका नाम विख्यात हो गया है। इससे पहले ये रिकॉर्ड उत्तर प्रदेश के एक शख्स के नाम था जिन्होंने पचहत्तर हजार तीलियों से ताजमहल की प्रतिकृति तैयार की थी और अब Akshay Kumar Ghosh ने एक लाख तीलियों की मदद से ये नायाब ताजमहल बनाकर तैयार किया है। कोलकाता जीपीओ स्थित कोलकाता आरएमएस ऑफिस में सॉर्टिंग असिस्टेंस के पद पर कार्यरत अक्षय से जब इस हुनर को लेकर सवाल किया गया तो उनका कहना था कि बचपन से ही मेरी रचनात्मक कार्यों में दिलचस्पी रही है। हस्तशिल्प का काफी शौक है, खुद से कुछ अलग गढ़ने की हमेशा से ही इच्छा रही है, इसे लेकर प्रयोग करता रहता हूं और चीजें होती चली जाती हैं। 2013 में मैंने तीलियों से मां दुर्गा की प्रतिमा तैयार की थी। उसके बाद साल 2014 में हजारों तीलियों से एफिल टावर की प्रतिकृति बनाई और अब ताजमहल तैयार किया है। अक्षय ने इस बारे में विस्तार से बताते हुए कहा, मैंने 2016 से ताजमहल तैयार करने का काम शुरू किया था। इंटरनेट से ताजमहल की विभिन्न एंगल वाली तस्वीरें निकाली और इसमें जुट गया। मुझे कोई जल्दबाजी नहीं थी, पढ़ाई के साथ साथ थोड़ा थोड़ा करके इसे तैयार करता रहा। इसे बनाने में चार साल लग गए। इस साल अक्टूबर में बनकर ये पूरा हुआ। इसे बनाने में करीब दस हजार रुपए की लागत आई है। इसे बनाने में मैंने सिर्फ माचिस की तीलियों और जोड़ने के लिए गोंद का इस्तेमाल किया है। इसे तैयार करने के लिए मुझे 2500 से ज्यादा एक ही ब्रांड की माचिस की डिब्बियां खरीदनी पड़ी। एक माचिस की डिबिया में करीब 40 तीलियां होती हैं। ताजमहल की प्रतिकृति की ऊंचाई 22 इंच और वजन डेढ़ किलो के आसपास है। इस ताजमहल की प्रतिकृति की खासियत के बारे में बात करें तो इसके गुंबद और खंभों को आसानी से अलग किया जा सकता है और फिर से जोड़ा जा सकता है। अक्षय इसी ताजमहल को बनाने के बाद गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में अब तक सबसे ज्यादा माचिस की तीलियों से ताजमहल की प्रतिकृति बनाकर तैयार करने का दावा पेश कर रहे हैं। अक्षय ने बताया कि ताजमहल दुनिया के सात अजूबों में से एक है और हमारे देश की शान है, इसलिए मैंने इसकी प्रतिकृति तैयार करने के बारे में सोचा। अब मेरी योजना माचिस की तीलियों से दुनिया के एक और वंडर ब्राजील स्थित क्राइस्ट द रिमेडर की प्रतिकृति तैयार करने की है। अक्षय के पिता दिलीप कुमार घोष सेवानिवृत्त पुलिसकर्मी और मां शेफाली घोष आम गृहिणी है। उनका संदीप घोष नामक बड़ा भाई है। तो कैसा लगा आपको ये हुनर, कैसी लगी आपको ये ताजमहल की प्रतिकृति, कैसी लगी आपको ये अक्षय के हाथों की कला? अपनी राय हमारे साथ जरूर साझा करें।